उधारं 6, प्रश्ण एक 7 मीटर चोड़ी सड़क एक वृत्ता कार बगीचे को घेरती है बगीचे की परिधी 352 मीटर है मार्ग का छेतरफल ग्याद कीजिए अध्याय चउदा, उधारं 6 इस प्रश्ण में हमें ऐसे वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल ग्याद करना है जिसकी चोड़ाई 7 मीटर है और वह एक वृत्ताकार बगीचे को घेरता है चित्र में देखें यदि हम बाहे वृत्त के छेत्रफल में से अन्ता वृत्त के छेत्रफल को घटा दें तब हमें वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल ग्यात हो जाएगा इसके लिए हमें सबसे पहले दोनों वृत्तों की तृज्जाएं ग्यात करनी होगी तो चलिए सबसे पहले हम ले लेते हैं व्रित्ताकार मार्ग की बाहित रिज्या इसे हम यदि लें आरवन मीटर और व्रित्ताकार मार्ग की अन्तहत रिज्या ले लेते हैं हार टू मीटर इसके साथ ही हमें बगीचे की परीधी भी दी गई है बगीचे की परीधी बराबर है 352 मीटर तो हम लिख सकते हैं टू पाई आरटू बराबर 352 दो गुणित पाई कमान रगदें 22 बटे 7 गुणित आरटू बराबर 352 तब आरटू बराबर होगा 352 गुणित 7 बटे 2 गुणित 22 यदि 11 के पहाड़े से इसे काटें तो हमें मिलेगा 11 दुनी 22 और यहां पर 11 तिया 33 और 11 दुनी 22 याने 32 बार पुना 2 के पहाड़े से इसे हल करें तो 21 दू और यह कटेगा 16 बार तो हमें प्राब्त हुआ है 16 गुणित 7 बटे 2 जो की आगे और हल हो सकता है तो हम कर लेते हैं 2 1 दू 8 तो याने की आटू का मान हमें प्राब्त हुआ है 56 मीटर आंत्रिक प्रित्य की त nostalgia हमें प्राब्त हुई 56 मीटर तो व्रित्ताकार मार्ग की बाह्यत्रिज्जा बराबर होगा 8 धन सडक की चोड़ाई जो की दी गई है 7 मीटर और 8 का मान हमें कितना प्राप्त हुआ है? चपन मीटर तो चपन धन साथ बराबर हुआ 63 मीटर अब हम वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल ग्याद कर सकते हैं तो होगा वृत्ताकार मार्ग का छेत्रफल बराबर बाह वृत्त का छेत्रफल रिण अन्तह वृत्त का छेत्रफल याने की पाई आरवन का वर्ग माइनस पाई आरटू का वर्ग इससे हम लिख सकते हैं पाई कोश्टक में आरवन का वर्ग माइनस आरटू का वर्ग आरवन और आरटू का मान रख लेते हैं तो हमें मिलेगा 63 का वर्ग माइनस 56 का वर्ग अब पाई का मान यदी हम रख लें तो होगा 22 बटे 7 और इससे सरल करने के लिए हम यहां सरसमिका का प्रयोग भी कर सकते हैं तो हम इसे किस प्रकार से लिखेंगे 63 धन 56 गुणेत 63 रिन 56 हमने यहां कौनसी सरसमिका का प्रयोग किया है A का वर्ग रिन B का वर्ग बराबर A रिन B गुणेत A धन B चलिए इससे हमें क्या प्राप्त होगा 22 बटे 7 गुणेत 119 गुणेत 7 जिसका मान होगा 2618 वर्ग मीटर इस प्रकार हमें मार्ग का छेत्रफल प्राप्त हुआ है 2618 वर्ग मीटर वर्ग्ड़ को और स्था का वर्ग झाज नाकार है 2618 वर्ग मीटर इसका इसका स्था काई प्राप्त है